हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम माध्य निकालना सीखेंगे कि माध्य किस प्रकार से निकाला जाता है। फ्रेंड्स, माध्य को ही samantar madhy कहते हैं। samantar madhy का फार्मूला होता है कि सभी पदों का योगफल अपान पदों की संख्या। फ्रेंड्स, इस पे आप एक दो एग्जाम्पल चलिए हल करते हैं, जिससे आपको ये फार्मूला इसी वीडियो में याद हो जाए और इस पे किसी प्रकार के यदि प्रश्न बनता है तो आप आसानी पूर्वक से हल कर लें। तो फ्रेंड्स, आपके सामने एग्जाम्पल है, देखिए यहाँ पे लिखा है पदों की संख्या, जैसे यहाँ पे पाँच है, छः है, ग्यारह, बाईस, पैंतीस, इकतालीस, इसका आपको samantar madhy ज्ञात करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए लिखते हैं samantar madhy, samantar madhy. देखिए फ्रेंड्स, samantar madhy का फार्मूला ऊपर लिखे हैं कि सभी पदों का योगफल, यानी कि यहाँ पे जितने पद है इसका योगफल ज्ञात कीजिए। तो इसको लिख लेते हैं एक बार। देखिए पाँच धन छः धन ग्यारह धन बाईस धन पैंतीस धन इकतालीस, ये सभी पदों का योगफल बटा के, देखिए यहाँ पे लिखा है सभी पदों का योगफल, सभी पदों का योगफल कर दीजिए। पदों की संख्या का मतलब होता है कि यहाँ पे कितने पद दिए हैं, जिस गिनिए देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पे पदों की संख्या कितना है, छः है, तो यहाँ पे नीचे छः लिखेंगे। चलिए फ्रेंड्स, अब पाँच छः ग्यारह और बाईस पैंतीस, यहाँ पे पैंतीस लिखा है, पैंतीस इकतालीस को आप जोड़ लीजिए। जब फ्रेंड्स इसको जोड़ेंगे तो आपका आएगा एक सौ बीस अपान यहाँ छः है तो छः, अब छः का भाग एक सौ बीस में दीजिए तो कितने, देखिए छः एक छः, छः दूना के बारह, यानी कि यहाँ पे बीस बार में कटेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो बीस आया है यही फ्रेंड्स क्या होगा आपका आंसर होगा। तो फ्रेंड्स samantar madhy आपका कितना हुआ, तो फ्रेंड्स समांतर जो माध्य आपका आया बीस। चलिए फ्रेंड्स अगले एग्जाम्पल को देखते हैं। तो आपके सामने अगला एग्जाम्पल है। अगला एग्जाम्पल आठ दस बीस साठ और सत्तर। फ्रेंड्स जो ये इसका क्या है, आपको samantar madhy निकालना है। इसका samantar madhy आप निकाल के कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आप जरूर लिखें। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा, यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.